तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास का non hindi पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, टेंथ क्लास के non hindi में चैप्टर नंबर सिक्स जिसका नाम है bihari_ke_dohe। इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को हुंडरू का जलप्रपात नाम का चैप्टर पढ़ाई थी, जो कि चैप्टर नंबर फाइव था। ये चैप्टर नंबर सिक्स है, नाम है बिहारीकेदोहे, यानी कि आप लोगों को आज के इस वीडियो में दोहा पढ़ना है। दोहा जो आप लोग के बुक में दिया गया है, इस चैप्टर में दिया गया है, उसके प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मैं अर्थ बताऊंगी। आप लोग टेंशन फ्री रहिए, इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, इस बात की जिम्मेदारी आप लोग हम पर छोड़ दें, ठीक है। बस आप लोग ध्यान से पढ़ें, समझें और याद रखें। बिहारीकेदोहे इस चैप्टर के राइटर कौन होंगे? डायरेक्ट चैप्टर का नाम पढ़कर ही पता चल रहा है कि ये इस चैप्टर के राइटर कौन है, बिहारी है। बिहारीकेदोहे पढ़ना है, यानी कि दोहा किसके द्वारा लिखा गया है, बिहारी के द्वारा, यानी कि इस चैप्टर के कवि या फिर लेखक कह सकते हैं कौन है, बिहारी। क्वेश्चन पूछेगा कि बिहारीकेदोहे के लेखक कौन है, तो उसके नाम में ही छुपा है लेखक का नाम। बिहारीकेदोहे मतलब बिहारी का दोहा ही ना है, बिहारी, ठीक है। बिहारी को प्रेम के कवि के रूप में जाना जाता है, क्योंकि ये ज़्यादातर प्रेम से रिलेटेड दोहे और कविताएं लिखे हैं, तो इसीलिए बिहारी को प्रेम के कवि के रूप में माना जाता है, जाना जाता है। लेकिन इस चैप्टर में जो आप लोगों को दोहा पढ़ना है ना, ये प्रेम से भी रिलेटेड है, भक्ति से भी रिलेटेड है और नीति परक से भी रिलेटेड है, ठीक है। और इस दोहे को गागर में सागर कहा गया है। गागर आप बोल सकते हैं एक प्याला बर्तन है जिसमें पूरा सागर समाये हुए है। बिल्कुल उसी तरह ये जो दोहा है ना, ये दोहा है बहुत छोटा, लेकिन इस छोटे से दोहे में पूरे ज़िंदगी का अर्थ बता दिया गया है, पूरे ज़िंदगी को शामिल कर दिया गया है, ज़िंदगी की हकीकत बता दी गई है। चलिए अब इस दोहे को हम लोग पढ़कर समझते हैं इसका अर्थ। प्रत्येक लाइन को पढ़ती हूँ मैं और उसका अर्थ समझाती हूँ। रीतिकाल के प्रतिष्ठित श्रृंगारिक कवि बिहारी के दोहे गागर में सागर है। बिहारी के दोहे क्या है, गागर में सागर है। मतलब बिहारी का जो दोहा है ना, वो छोटे छोटे होते हैं, इनके दोहे छोटे छोटे होते हैं, लेकिन छोटे से दोहे में बहुत बड़ी बड़ी बात कहे जाते हैं। मतलब ज़िंदगी की हकीकत को बयान कर देते हैं, ज़िंदगी की हकीकत को उजागर कर देते हैं, प्रदर्शित कर देते हैं, ठीक है ना। वैसे तो बिहारी प्रेम के कवि के रूप में प्रतिष्ठित हैं, पर उनके भक्ति और नीतिपरक दोनों को, दोहों को भी व्यापक लोकप्रियता मिली। इस पाठ में उनके द्वारा रचित तीनों तरह के दोहे शामिल हैं, यानी कि इस चैप्टर में जो दोहा दिया गया है वो भक्ति, प्रेम और नीतिपरक तीनों पर आधारित है। चलिए अब मैं पढ़ती हूँ दोहा और समझाती हूँ इसका अर्थ। मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोए, जातन की झाई परे श्यामू हरित दुती होए। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हे राधा, हे राधा, तुम मेरी जितनी भी बाधा है, मेरी जितनी भी परेशानियाँ और दुख है, उसको तुम हर दो, यानी कि दूर कर दो। जिस तरह तुम्हारी परछाई को देखकर, राधा की परछाई को देखकर श्री कृष्ण जो है ना हरित हो गए थे, श्यामू हरित दुती हुए, यानी कि श्यामू, भगवान श्री कृष्ण जो है ना वो हरित हो गए थे, बिल्कुल उसी तरह हे राधा तुम हमारी भी बाधा को क्या कर दो, हर दो, और यानी कि हमारी भी बाधा दुख और परेशानियों को दूर कर दो। जप माला छापे तिलक सरे न एको कामो, मन काचे राचे वृथा साचे राचे रामू। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जप मापा जप माला छापे तिलक सरे न एको कामू, मन काचे नाचे वृथा साचे राचे रामू। यहाँ पर बोला जा रहा है जप माला, माला का जप करने से, लंबा सा तिलक लगा लेने से, ठीक है, आप भगवान की प्राप्ति नहीं कर सकते हैं, ऊपर वाले की प्राप्ति नहीं कर सकते हैं, खुदा की प्राप्ति नहीं कर सकते हैं। ये नहीं कि दिन भर गुनाह पाप वगैरह करके आए और माला जपने लगे, लंबा सा तिलक लगा लिए, ठीक है, नमाज़ पढ़ने लगे तो ऊपर वाले की प्राप्ति हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऊपर मतलब भगवान की प्राप्ति, खुदा की प्राप्ति के लिए ज़रूरी है कि आपका मन दिल साफ और सच्चा होना चाहिए, आप खुद नेक होने चाहिए, तब आप भगवान की प्राप्ति कर पाएंगे। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि सिर्फ जप माला, माला जपने से, छापे तिलक यानी कि तिलक वगैरह लगा लेने से लंबा सा, ऐसा जब मन ही कांच कच्चा है, मन काचे नाचे वृथा साचे राम, जब मन ही कच्चा होगा, मन में ही खोट रहेगा, मन इधर उधर भटकेगा, तो फिर आप भगवान की प्राप्ति नहीं कर सकते हैं। मन पक्का होना चाहिए, मन साफ और सच्चा होना चाहिए, तभी आप ऊपर वाले की प्राप्ति कर सकते हैं। बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाई, सोह करे भव हनु हंसे देना कहे नटी जाई। बोला जा रहा है कि बतरस लालच, बात करने की लालच में जो भगवान श्री कृष्ण की गोपियां हैं ना, उनकी मुरली को यानी कि बांसुरी को चुरा ली है और फिर उनको इशारा करके बुला रही है कि ये लो, हमारे पास तुम्हारा क्या है, बांसुरी है, तुम आकर लेना चाहते हो तो लो ले लो। और जैसे ही भगवान श्री कृष्ण आ रहे हैं, हाथ बढ़ा रहे हैं लेने के लिए, वैसे फिर से हाथ पीछे खींच ले रही हैं उनकी गोपियाँ। मतलब बात करने की लालच में गोपियाँ जो है ना भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी को चुरा ली है और बात करने के बहाने से वो अपने मतलब बांसुरी के बहाने से बात करने के लिए वो गोपियाँ जो है भगवान श्री कृष्ण को अपने पास बुला रही हैं। जब जब वह सुधि कीजिए तब तब सुधि जाही, आखिनी आँखी लगी रहे आंखें लागती नाही। यहाँ पर बोला जाए जब जब मैं उनको याद करता हूँ ना, जब जब मैं उनको याद करता हूँ तो हमारे अंदर एक चेतना सी आ जाती है, मैं उत्तेजित हो जाता हूँ और फिर मैं कितना भी आँख लगाने की कोशिश करता हूँ, कितना भी सोने की कोशिश करता हूँ, लेकिन मैं सो नहीं पाता हूँ, मेरी आँख लग पाती ही नहीं है। नर की अरु नल नीर की गति एके करी जोए, जेतो नीचो हवे चले तेतो ऊंचे हो। यहाँ पर इस दोहे में, इस लाइन में जो बिहारी हैं वो नर और नल को एक समान बताए हैं। नर जो है ना, नल की गति के समान अगर अपनी गति कर लेता है तो फिर उसका जो सम्मान है, रिस्पेक्ट है, वो बढ़ता चला जाता है। देखते हैं जितना ही ज़्यादा नल टंकी से नीचे रहता है उतना ही तेज़ी से नल से पानी का प्रवाह होता है, उतना ही तेज़ी से पानी प्रवाहित होती है, ते, ते, उतना ही तेज़ी से पानी बहता है।
उसी तरह अगर उसी नल के समान क्या कर दे, नर भी, यानी कि पुरुष, मेल को कहा गया है, पुरुषों को कहा गया है कि नर भी अगर जितना ही कम बोले उतना ही ज़्यादा लोगों के सामने उसकी रिस्पेक्ट बढ़ती चली जाती है। जिस तरह नल जितना ही नीचे रहता है उतना ही तेज़ी से उसमें से पानी बहता है, बिल्कुल उसी तरह अगर नर पुरुष भी कम बोलता है, उसके अंदर मैच्योरिटी है, चीज़ों को समझता है और सही वक्त पर बोलता है, सही टाइम पर बोलता है, इस तरह अड़ाम बड़ाम नहीं बोलता है कुछ भी, सही वक्त पर सही डिसीज़न ले लेता है, कम बोलता है, जिस पुरुष के अंदर मैच्योरिटी है उसका भी जो है ना गति नल के समान ही हो जाता है, मतलब वो भी ज़िंदगी में एकदम तेज़ी से आगे बढ़ते चला जाता है और लोगों के सामने उसकी रिस्पेक्ट भी स्वतः ही बढ़ते चली जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। संगति सुमति न पाहवी परे कुमति के धंध, राखो मेली कपूर में हींग न होत सुगंध। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जिस तरह कपूर में हींग को रखकर कितना भी कोशिश कर लिया जाए कि हींग की महक यानी कि सुगंध चला जाए, लेकिन नहीं जा पाता है, बिल्कुल उसी तरह अगर आप अगर आप कुमति के धंध पकड़ लिए हैं, यानी कि गलत दोस्ती में पड़ गए हैं, मतलब किसी बुरी संगत में पड़ गए हैं, अगर आपकी किसी बुरे लोगों के साथ संगत हो गई है, बुरी संगत अगर आप पकड़ लिए हैं, तो फिर उससे जो आदत आप लोग सीख पाए, सीख जाएंगे ना, बुरी आदतों को जो आप सीख जाएंगे, आपके अंदर जो बुरी आदत आ जाएगी, फिर उसको भी मिटाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अगर आपकी संगति सुमति है, मतलब अगर आप अच्छे लोगों से संबंध रखते हैं, अच्छे लोगों से रिश्ता करते हैं, अच्छे लोगों को दोस्त बनाते हैं, तब तो आपकी संगति सुमति है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपकी बुरी संगत है, बुरे लोगों के साथ दोस्ती है, तो आपके अंदर भी बुरे, बुरी आदतें आएंगी, बुरी क्वालिटी आएगी और उसको मिटाना असंभव आप बोल सकते हैं, असंभव है। जिस तरह कपूर में हींग डालकर उसकी महक को नहीं हटाया जा सकता है, उसी तरह बुरी संगत से जो बुरी आदत आती है, बैड क्वालिटीज़ आ जाती है इंसान के अंदर, उसको भी मिटाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। ठीक है, बड़े न हुजय गुनन बिनु बिरद बड़ाई पाए, कहत धतुरे सो कनक गहनो गढ़ियो न जाए। बोला जा रहा है कि इस दुनिया में जितने भी धातु हैं, अगर उनको सोना यानी कि कनक कह दिया जाए तो क्या उन वो सच में सोना हो जाएंगे? क्या उनके अंदर सोना की क्वालिटी चली जाएगी? क्या उससे हार बनाया जा मतलब उससे क्या हार बनाया जा सकता है? नहीं बनाया जा सकता है। सोना अपने आप में एक सोना है, एक यूनिक है, जिससे जेवरात वगैरह, मतलब हार बाला वगैरह बनाया जाता है। तो सोना सोना है, उसको अपन अपनी क्वालिटी गिनवाने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप को दिखाने की ज़रूरत नहीं है। सोना अपने आप में सोना है। अब बाकी जितने भी धातु हैं, मेटल है, उनको सोना कहा जाने लगा तो क्या वो सच में सोना हो जाएंगे? सच में सोना कहलाएंगे? क्या सच में उनके अंदर सोना का गुण थोड़ा ना चला जाएगा? सच में उनके अंदर सोना का गुण थोड़ा ना है।
इस लाइन के ज़रिए बिहारी ये बताना चाह रहे हैं, जिस अंदर, जिस व्यक्ति के अंदर कोई भी क्वालिटी नहीं है, हुनर नहीं है, काबिलियत नहीं है, वो अपने आप को लोगों के सामने बड़ा बताता है, अपना गुण गिनवाता है। तो सिर्फ उसके कह देने से वो बड़ा नहीं हो जाएगा जब तक कि उसके अंदर गुण ना हो, वो क्वालिटी, वो हुनर, वो काबिलियत ना हो। और जिसके अंदर वो हुनर है, काबिलियत है, वो गुण है, उसको अपनी गुण गिनवाने की ज़रूरत ही नहीं है। उसका जो रिस्पेक्ट है ना समाज के सामने अपने आप ही बढ़ जाएगा। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि गुण गिनवा देने से, लोगों के सामने अपने आप को बड़ा बना देने से कोई इंसान बड़ा नहीं हो जाता है, उसके अंदर वो क्वालिटी, वो हुनर नहीं आ जाती है। जिस इंसान के अंदर हुनर और क्वालिटी होता है ना, वो अपने आप में ही बड़ा होता है, उस, उसका रिस्पेक्ट, सम्मान बढ़ते चला जाता है, उसका महत्व बढ़ते चला जाता है। ठीक है ना। तो गुण मत गिनाइए, अपने अंदर क्वालिटी और हुनर बढ़ाइए, अपने आप लोग जो है ना आप ही के गुण गिनने लगेंगे। आगे बढ़ते हैं। दीर्घ सांस न लेहू, दुख सुख साई ही न भूल, दई दई क्यों करतू है, दई दई सुख भूली। यहाँ पर बोला जा रहा है कि दीर्घ सांस न लेहू, दुख सुख साही न भूल। इंसान की ज़िंदगी में दुख आता है ना तो दीर्घ सांस लेने लगता है, यानी लंबा सांस लेने लगता है, कहने लगता है या ऊपर वाले मेरी ही ज़िंदगी में क्यों परेशानियाँ दे रहा है, जबकि वो सुख के पल को भूल जाता है। जैसे ही इंसान की ज़िंदगी में परेशानी आती है, मुसीबत आता है, तो वो दीर्घ सांस लेने लगता है, उगता जाता है और ऊपर वाले से बोलने लगता है कि मेरे ही ज़िंदगी में परेशानी देना था, ऊपर वाले को कोसने लगता है, मेरी किस्मत में तो यही लिखा था। लेकिन उसके पहले की, मतलब मुसीबत और दुख आने से पहले की जो सुख की पहलू हो उसको भूल जाता है वो इंसान। जबकि इंसान को ऐसा होना चाहिए कि जब प्रॉब्लम आए, जो भी गम आए, दुख आए, परेशानी आए, अपने सुख के पलों को याद करो कि मैं इससे पहले सुख के पल में जी रहा था, अभी कुछ देर के लिए परेशानी यानी कि दुख आया हुआ है, ये हमेशा के लिए तो रहेगा नहीं, कुछ दिन के लिए आया है, इससे लड़ लो, उसके बाद तो फिर हमको सुख ही मिलेगा। इस तरह इंसान को होना चाहिए। लेकिन आजकल के लोगों को देखिए, जैसे ही दुख आता है सुख के पल को भूल जाते हैं और दई दई करने लगते हैं, भगवान का नाम, अल्लाह का नाम लेने लगते हैं, या ऊपर वाले मेरे ज़िंदगी में, मेरे ही ज़िंदगी में परेशानी देना था, मेरे किस्मत में तो यही लिखा था, ये वो दिस डैट बोलने लगते हैं। तो इस तरह इंसान को कभी नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये लास्ट लाइन था, आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। इससे आप लोगों को सीख क्या मिली कि हमेशा आप लोग नल के समान अपनी गति को रखें, यानी कि आप हमेशा सही समय पर बोलें, अपने अंदर मैच्योरिटी लाएं, जितना ज़रूरत हो उतना ही बोलें, ज़्यादा बढ़ बढ़ कर ना बोले। बहुत सारे लोगों को मैं देखती हूँ एक्स्ट्रा बढ़ बढ़ के बोलते हैं, उस तरह आप लोगों को नहीं रहना है, जितना ज़रूरत है उतना बोलें। चाणक्य का कहना था कि महान इंसान वही है जो सिर्फ भोजन करते समय ही अपने मुंह को खोले। सोचिए कितना बड़ा बात बोले थे।
तो ये अंदर मतलब ये क्वालिटी हर इंसान के अंदर होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ पुरुष के अंदर, स्त्री के अंदर भी होना चाहिए। ज़रूरत हो जहाँ पर, वहाँ पर बोले, एक्स्ट्रा बड़बड़ाने की क्या ज़रूरत है, ठीक है ना। हमेशा चीज़ों को समझे, सीखे और सही निर्णय लेने की उसके अंदर शक्ति हो और उसके बाद से अपने अंदर हुनर और क्वालिटी को बढ़ाएं। अपनी ज़्यादा तारीफ़ ना करें आप लोग। आप अगर आपके अंदर हुनर है ना, काबिलियत है ना, तो आपको अपनी तारीफ़ करवाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। लोग आपकी खुद गुण गुण गिरने गिनने लगेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग अपने गुण यानी कि हुनर, काबिलियत को बढ़ाएं। और तीसरा, जब भी मुसीबत आप लोगों की ज़िंदगी में आती है, परेशानियाँ आती है, तो उसे देख कर डरे नहीं। सुख के पल को ना भूलें, सुख के पल को भी याद करें कि जब ऊपर वाला हमें खुशी देता है, सुख देता है, तो साथ साथ दुख भी देता है। तो हम दुख पाकर क्यों इतना घबरा जाते हैं और ऊपर वाले का नाम ले ले लेने लगते हैं बार बार। लेकिन जब खुशी का पल आता है, सुख का पल आता है, तो उसमें हम बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और ऊपर वाले का नाम कभी कभी लेना भी भूल जाते हैं। तो सुख आए, सुख को भी लो, दुख आ रहा है, दुख को भी स्वीकार करो, क्योंकि ऊपर वाला सुख और दुख दोनों साथ में देता है। और दोनों स्थिति में खुदा को याद करो, भगवान को याद करो, यानी कि ऊपर वाले को याद करो, ठीक है ना। सुख आया है, दुख आता है, तो उसको उससे लड़ो और फिर उसके बाद तो फिर सुख ही मिलेगा। तो ये टोटल बात जो है ना बताने की कोशिश की है बिहारी इस दोहे के ज़रिए। आई होप आप लोगों को हर एक एक पॉइंट समझ में आया होगा। समझ में आए तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं कि हाँ, हर एक एक चीज़ समझ में आया है और इससे जो हमें सीख मिली वो हमें अपने ज़िंदगी में अपना लेना है, ठीक है ना। तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा और कोई भी डाउट है तो भी कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में मैं उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। चलिए, अभी तक आप लोग वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो देखिए ये बहुत गलत बात है। अब आप लोग मेरा वीडियो देखकर मोबाइल बंद कर कर रख देंगे, बहुत गलत बात है। आप लोग शेयर कीजिए, आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दें, स्टेटस वगैरह लगा दें और उसके बाद से वीडियो को लाइक करके जाएं। देखिए, अगर जो कुछ भी मैं आप लोग को समझा रही हूँ समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, लाइक करके ही जाएँ। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि जब भी वीडियो अपलोड होगा नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा। चलिए, आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।